हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं bhinn ka jod व घटाना। आप यहाँ पे क्वेश्चन देख पा रहे होंगे। ये क्वेश्चन केवल मैं नमूना के तौर पे लिया हूँ, एक जो है जोड़ के रूप में लिया हूँ और एक घटाने के रूप में, और इन दोनों क्वेश्चन को मैं आज समझा दूंगा। इसके बाद आप कोई भी क्वेश्चन बहुत ईजिली बना सकते हो, ठीक है। तो नमूने के तौर पे मैं बेस के आधार पे आपके लिए क्वेश्चन लिए हैं और इनको मैं बहुत अच्छे से क्लियर करूंगा और चीज़ें कहाँ पे आप ज़्यादा मिस्टेक करते हो उसको भी इस वीडियो में मैं बताऊंगा। तो चलिए हम पहला क्वेश्चन करते हैं। तो आपके सामने पहला क्वेश्चन दिया गया है जोड़ने का। यहाँ पे दिया गया है तीन बटे चार प्लस पाँच बटे आठ प्लस सात बटे बारह, इनको हमको आपस में जोड़ना है। तो जोड़ने से पहले आपको एक बात ज़रूर देखनी है कि इसका हर समान तो नहीं है। अगर हर समान होता तो हम सेम का सेम ऐसे जोड़ देते हैं और नीचे एक हर लिख देते हैं, जब हर समान होता तब। और यहाँ पे हर समान नहीं है तो इनका क्या लेना पड़ेगा, एलसीएम। तो यहाँ पे चार और आठ और बारह का हम क्या लेंगे, एलसीएम। एलसीएम हम किस किस का लेंगे, चार और आठ और बारह। इसको हम फैक्टर कर देंगे इसका, तो दो दूनी चार, दो चौक आठ, दो छक्के बारह, फिर दो एकम दो, दो दूनी चार और दो तीन छः। एक बारी फिर दो से चला जाएगा और जो तीन बचेगा एक बार तीन से आपका चला जाएगा और एक एक आपका आ जाएगा। अब इसका एलसीएम कितना निकला, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ त्रिक चौबीस। इसका एलसीएम कितना निकला, चौबीस। अब एलसीएम आपको लिख देना है, बहुत अच्छे से आपको समझना है चीज़ों को, ये इस तरीके से लिख देना है और फिर बटे का चिन्ह आपको एक बड़ा सा लगा देना है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या देखिए, यहाँ पे क्या करना है, जो तीन दिया गया है अंश वाला तो उसको हम लिख देंगे, फिर गुणे का सिंबल लगाएंगे। फिर ये जो हर इसका दिया गया है एलसीएम को हम भाग करेंगे। एलसीएम आपका कितना है, चौबीस। चार से हम एलसीएम को भाग करेंगे, चार छंग चौबीस, जो छंग का जो छः आएगा यहाँ पे आपको लिख देना है। फिर यहाँ पे धन का चिन्ह है, धन लगा देंगे। फिर यहाँ पे पाँच गुणे, फिर इससे आपको भाग करना है, आठ का पहाड़ा पड़ना है कि चौबीस से ज़्यादा ना हो, तो आठ त्रिक में कितना हो जाएगा, चौबीस। फिर धन है, धन लगा देंगे, फिर सात गुणे, फिर बारह से इसको भाग करना है, बारह दूना चौबीस, तो दूना के क्या हो जाएगा, दो। अब यहाँ पे इतनी चीज़ें आपको समझ में आ गई, इतना आपको करना ही करना है जब आपके हर बराबर नहीं होंगे तब। अब देखो गुणे वाले अगर बोडमास के लिए हम देखें तो सबसे पहले गुणा होता है, होता है या नहीं होता है, तो हम सबसे पहले गुणे वाले को हल कर लेंगे। तो छः त्रिक में कितना हो जाएगा, अट्ठारह प्लस पाँच तेई में पंद्रह प्लस सात दूनी में चौदह और फिर बटे में क्या हो जाएगा, चौबीस, ठीक है। अब यहाँ पे हम इसको जोड़ देंगे, तो इसको जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चार पाँच नौ, नौ आठ सत्रह, सत्रह का कितना हो जाएगा, सात, हासिल आएगा एक, एक और एक दो और एक तीन, एक हासिल आएगा कितना हो जाएगा, चार। इसको हमने जोड़ दिया और बटे में क्या रख दिया, चौबीस। तो आप इतना आंसर लिख सकते हो, लेकिन मेरा सजेस्ट है मेरा क्या है, सजेस्ट है कि जब भी आपका अंश ज़्यादा हो हर से तो इसको भाग कर कर मिश्र भिन्न में लिखना ही पड़ेगा, तभी आपका कंप्लीट सोल्यूशन माना जाएगा। तो यहाँ पे देखिए किसी के टेबल में कट रहा है, सबसे पहले ये देखेंगे तो किसी के टेबल में नहीं कट रहा है, तो हम सैंतालीस को चौबीस से क्या लगा देंगे, भाग लगा देंगे, और चौबीस दूना अड़तालीस ज़्यादा हो जाएगा तो चौबीस एक में क्या कर देंगे, चौबीस, और सात में से चार जाएगा कितना बचेगा तीन, चार में से दो जाएगा दो बचेगा। अब यहाँ पे आपको लिखना क्या है, एक सही जो आपका भाग फैलाया है उसको एक सही लिख देना है और रिमाइंडर आपको अंश में लिख देना है, और तेईस बटे क्या हो जाएगा चौबीस। अब आपको संतुष्टि कैसे मिलेगी कि ये आपका सही है या गलत है, यानी चौबीस एक में चौबीस और तेईस फिर जोड़ोगे अगर सैंतालीस आ जाता है तो समझ लो आपका ये मिश्र भिन्न सही है। ठीक है, तो आपका आंसर इतना लिखा जाएगा। ठीक है, अगर आप में आपके बुक में इतना दिया है तो इतना भी लिख सकते हो। क्लास फाइव तक ऐसे दे देता है, क्लास सिक्स से दिक्कत होती रहती है। ठीक है, क्लास सिक्स के ऊपर आपको इस तरीके से लिखना ही पड़ेगा। तो अब हम चलिए सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। तो आपके सामने सेकंड क्वेश्चन दिया गया है। अब यहाँ पे ये मत सोचिएगा, आप देखिए ये यहाँ पे जोड़ दिया गया है, इसमें इससे घटाना दिया गया। अगर यहाँ पे घटाव का चिन्ह होता तब भी कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं अभी अभी आपको मैं चीज़ों को अच्छे से क्लियर कराता हूँ। देखिए यहाँ पे ये क्या दिया गया, तीन बटे पाँच, सात बटे दस, एक बटे दो। ठीक है, और इसका चिन्ह क्या है, माइनस है, इसका चिन्ह क्या है, प्लस है, और इसका चिन्ह कहाँ पे है, तो इसका चिन्ह कुछ नहीं है, तो यहाँ पे भी क्या है, प्लस का है। ये बात आपको ध्यान में रख लेनी है। ठीक है, अब यहाँ पे हम सबसे पहले क्या नज़र डालेंगे कि हर इसका समान है या असमान है। असमान है तो इसको हम क्या लेंगे, एलसीएम लेंगे। क्या लेंगे, एलसीएम। तो पाँच और दस और दो का जब एलसीएम लेंगे तो दस ही आएगा, लेकिन मैं आपको करके दिखा दे रहा हूँ। दो पंचे दस, दो एक कम में दो, और एक बार पाँच से कट करेंगे, पाँच एक कम पाँच और एक एक यहाँ पे आ जाएगा। तो इसका एलसीएम कितना हो जाएगा, दो पंचे दस। तो एलसीएम बराबर कितना हो गया, दस। ठीक है, तो यहाँ पे हम दस लिख देना है और एक बड़ा सा बटे का चिन्ह खींच देना है। अब यहाँ पे प्रक्रिया क्या करनी है, तीन गुणे, अब इससे आपको भाग करना है एलसीएम को, तो पाँच का पहाड़ा पढ़िए, दस से ज़्यादा ना तो पाँच दुन्नी दस, दुन्नी का दो लिख देंगे, फिर धन है तो धन लगा देंगे, फिर सात गुणे दस से इसको भाग करेंगे, दस एक कम में दस, एक कम का एक यहाँ पे लिख देंगे माइनस, फिर एक गुणे और दो से इसको भाग करेंगे, दो पंचे दस, तो पंचे का यहाँ पे क्या लिख देंगे, पाँच लिख देंगे। अब आपको सबसे पहले गुणा कर लेना है, तो तीन दूनी कितना हो जाएगा, छः, प्लस से प्लस लगा देंगे, सात एक कम सात, माइनस से माइनस लगा देंगे, पाँच एक कम पाँच। ठीक है, और बटे में कितना हो जाएगा, दस हो जाएगा। अब इसको हम देखिए, सबसे पहले हम क्या करेंगे, बोडमोस का नियम हमने क्या किया, गुणा किया। अब हम क्या करने वाले हैं, जोड़। तो सात छः कितना हो जाएगा, तेरह, और माइनस क्या हो जाएगा, पाँच, बटे में क्या हो जाएगा, दस। तो यहाँ पे कितना बचेगा, आठ बटे दस। ठीक है, जब तेरह में से पाँच घटाएंगे तो आठ बचेगा और बटे दस। ये देखो कट हो रहा है तो इसको कट भी करना पड़ेगा, दो चौक आठ, दो पंचे दस। अब इससे ज़्यादा ये कट हो नहीं रहा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा चार बटे पाँच। अब इसको हम आंसर लिख सकते हैं इसी को। इसको हम मिश्र भिन्न में क्यों नहीं लिख रहे हैं? क्योंकि यहाँ पे अंश ज़्यादा नहीं है, हर से अंश कम है, तो ये उचित भिन्न है। क्या है? उचित भिन्न है। और वो क्या थी? अनुचित भिन्न थी। अनुचित भिन्न को आपको मिश्र भिन्न में लिखना ही पड़ेगा और उचित भिन्न में आप कोई हस्तक्षेप नहीं करेंगे, आप उसी को आंसर लिख सकते हैं। तो आप, आप चीज़ों को समझ में आ गया होगा अच्छे से। अगर आपने वीडियो देखा है तो अब आप जोड़ व घटाव बहुत आसानी से बना सकते हो। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं मिश्र bhinn ka jod और घटाने की एक साथ वीडियो लाऊंगा। तो आप लोग जो है इस वीडियो को अच्छे से देख लिया है और समझ लिया है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आप लोग अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसे ही मस्त कंटेंट मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूँ। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।